हेलो जी असलाम अलेकुम एंड वेलकम बैक टू माई चैनल के हाल चाले आप सब लूम का उमीद करती हूं कि आप सभी लोग खरिया से होंगे और यहां होता है खुबसूरस से दिन का आगास सो दिन का आगास हमेशा बिसमिल्ला पढ़ के करना चाहिए क्योंकि जब आपके दिन का आगास बिसमिल्ला से होता है लाग के नाम से होता है तो पूरा दिन ही अच्छा जाता है अच्छा पिछली व्लॉग में मैंने आप से एक एप शेयर की थ तो पिर दो चार दिन के बाद मुझे रियराइज वाक के नहीं वाक के ना अपने बेनिफेट होते हैं तो पिर मैंने आज से दुबारा से वाक स्टार्ट कर दी थी तो अगर आप कुछ जादा नहीं करते हो एक्सरसाइस वगेरा तो बस आदे गिंटे के लिए वाक कर लिया करो ये काफी अच्छा रहता है फूम पे बात करते हुए जो कुछ आप कुछ सुनना हो कोई बयान कुछ भी चीज तो फिर वो ना पहन फ्री लगा कर भी एजिली वाक कर सकते हो और यहां पे मेरा वाक हो गया था फिर मंगी थी छट पे और दो तिन बार में ना सीड़ें उतर चड़ ली थी मैंने यह मैं कभी कभी करती हूँ रोज का नहीं होता लेकिन कोशिश तो नियत तो हमेशा ही करती हूँ ना के बस करूंगी फिर आके मैंने प्याता खूब सारा पानी मौर्णिंग ड्रिंक्स आपको बहुत जादा मिल जाएंगी इंटरनेट पर जो की डिफरेंट होती है और फिर बीच बीच मैंने कोई ग्रीन टी लेमन ग्रास कुछ भी में लेती रहती हूँ यहां पर मैं बना रहती है अपना नाश्ता और राज मैंने सूचा है तमाम की साथ खाना बनाना चाहिए तिसन खाने कमें मेथि के पराठे उनों के इन डंशीक्भायाद पेप ज Dul哥at, भिला ये देंगेर्ग मेथि जया मेथि near 1770 तन चेक्षा它 को सब्समिर्चे में लैसन इस सब चीज में पेस्ड़े के सब्सरे चुरी एक आप मेरे चीज़ारखे कर सब्समिर्चिरिए सब्सक्रा और में नहारी थी और बचपपे बगर ने नहारी थी जाकोषा होसे हैं बाकी इन मुर्यों की स्पेस काफी बढ़ी है यहां पे बहुत ज़दा खुश रहती है और मेरे ख्याल से एक मुर्यां घर पे रखनी भी चाहिए और अगर आपके घर पे बच्चे हैं तो फिर तो रखनी ही चाहिए क्योंकि बच्चे जो होता है वो इन चीजों को देखते ह हैं और थोड़ा सा उठते हैं बैठते हैं मतलब जिसमानी थोड़ पर कुछ करने की कोशिश करते हैं और वाइस तो बच्चे मुबाइल में ही लगे रहते हैं अगर आप खुद उनके नाम से कहा दिखते हैं कि यह मुर्गी भी आपकी है और आपने इसका ख्याल रखना है तो वह क्या होता है कि वह उसको अपनी परसनल चीज समझ के उसका अच्छे तरीके से ख्याल रखते हैं वह इतने खुश होते हैं मारे गर पे जब बच्चे आते हैं तो मुर्गी और आप लोगों ने निको नजर नहीं लिगा निया और आप लोगों ने कह दिना है जी अप लोगों ने लगते हैं नजर लगा थी हमारी सुनो वाइट को वापसा के बना ली थी मैंने अपनी लिए ग्रीन टी अच्छा मेरा ने ख्याल के सरदियों में कोई रीजन और चाहिए ग्रीन टी पिने का सब लेमन ग्राशी बनाई ती जो कि मैं अपने गार्ण से और हैं और हैंगे लिए तो उसको मैं डरेक्ली नहीं रख देती हूं प्रिज में उससे इक बार कर लेती हूं फिर यह भी चेक होजाता है कि कौन सी सबजी खराब है उसे निकाल दे बनदा और अगर न मतलब सबजियां एक जगा पर यह रख देते हो तो जो नीचे आ जात मुझे रोज चेक आउट करनी पड़ते हैं क्योंकि आजकर मिर्चें इतनी जादे आ जाती है और इती चुटी चुटी सी आती है इनका बड़ा ख्याल रखना पड़ता है सो यहां से मैंने फ्रेश फ्रेश जो थी चुनली थी कुछ और जो खराब हो चुगी थी मैंने इसको निकाल दिया था बागी को दोकर मैंने फ्रिज के अंदर रख दिया था दाल मैंने बना ली थी पेस्ट रखा वा था मेथी वाले पराठे का सो फिर मैंने अपने लिए पराठा ही बना लिया था दाल के साथ में बड़ा मज़े का लग रहा था यहां मैं आगी ते अम्मी के गर अरबास कर रहा था अपनी पेंटिंग, ड्वाइंग, कैलिग्राफी, सारा कुछ इसमें मिक्स हो चुका है सो यहां पे अबास ने ड्रा किया था फेस जो किसी इंफ्लेंसर का, मैं इसका नम भी पुछना भूल गी थी अच्छा यह बहुत ही प्यारा बना हुआ था और एक्जेक्टली पिक्चर की तरह आई था और उन्हें कुछ ना इसमें फलस्तीन वाला टच चाहिए था सो फिर अबास ने पीछे यह बहुत ही प्यारा प्यारा सा फलस्तीन लिखती आथा जिसके अंदर फलस्तीन का जंडा भी जो है वो मैंचन है और यह बहुत ही जादा प्यारा लग रहा था बाकि आप लोगों ने मुझे जरूर बताना है कि यह आपको कैसा लगा यह वर्क अबास का बाकि अबी ना इसको कंप्लीट भी करना था और फिर अबास ने से पैक करके डिस्पैच भी करना था क्योंकि जो भी हमारा काम अगयरा होता है स्माल बिजनिस का उसे बहुत ही ख्याल से करना पदे है कमेंट कर दिया करो अच्छा यहां पर मेरा भाई लेकर आया था नारियल और यह इतना एक्साइटेट था नारियल को कह रहा था खुद तोड़ेंगे खुद काएंगे अभुना हमारे लिए पहले लाया करते थे और शायद उस टेम पे बहुत चोटा था तो इसे याद निया इसके लिए एक एक्साइटमेंट थी कि नारियल लेकर आएंगे नारियल पानी पीएंगे और इंजॉय करेंगे अच्छा यहां पे ना फिर मैंने कुछ नेक्स्ट व्लॉग जो थे वह साथ ही में एड़ कर दिया थे और मैंने कम कम ही शूट किये थे जो और व्लॉग थे क अच्छा यहां पे हम लोगों ने मसेदार सा नाश्ता किया और फिर मैं गुजगीती कंबल में भी सर्दी रखती है तो फिर बंदे का दिल करता है कंबल में भी बेठा रहे है और यहां पे मैं बना रही थी अपना क्रोशे का ओडर यह देखो दो कलर ग्रेडियंट आपको यहां पे जी मैं ने फ्रूट इंटेक की थी और पानी पिया था सर्दीयों में होता है कि पानी पिया यह नहीं जाता तो कोशिश में करते हूं कि अपने साथ पानी रख लूँ और यह भी कोशिश करने चाहिए कि पानी को आप गरम करके रख लो जरूरी निया कि आप पानी करते हैं तो इस चीज़ का ख्यालना सर्दीयों में स्पेशली रखना पड़ता है कि गरमी में बनने को प्यास लग जाती है बनदा पानी पी भी लेता है और घर में मिशुरूबात भी बन रहे होते हैं तो उस चक्कर में मीना खुब सारा पानी आप लोग पी लेते ह आज आप लोग मुझे 21 तोपू की सलामी तो जरूर देना और देखो यहां पे इतने सारे मैंने बिस्किट देखे बट मैंने एक भीनी लिया यहां पे ना हर किसब का बिस्किट था और यहां से आकर तो मैं जरूर चीज देती हूँ मुझे बिल्कुल यहां पेले मैंने छोड़ दिया है बिस्किट मैंने बहुत खाया और यह मेरा फेवरिट सेक्शन पस मैं देखती रहेगी और मैंने कुछ भी नहीं लिया भई मुझे 21 तोपू की सलामी आज तो जरूर देदो और देख लो मैंने करके दिखाया है और बाकी यहां वाली चीजें हम लोग ना खा लेंगे अब ऐसा तो नहीं कि कभी भी नहीं खाएंगे बाकी आप लोगों को वीडियो अच्छे लगे तो लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना मत बूलना